आज के इस वीडियो में पढ़ने वाले साथियों हम देखेंगे जो संक्षेपण की विशेषता, साथ साथ जो संक्षेपण है उसकी परिभाषा भी देखने वाले। तो बिना देरी के मैंने पहले से सभी लिख लिया है, क्योंकि आपको कम टाइम में जो संक्षेपण है उसकी परिभाषा और साथ ही साथ जो आपकी संक्षेपण की विशेषताएं भी एक ही वीडियो में कवर करा दी जाएगी। तो बिना देरी के हम पहले संक्षेपण की परिभाषा देख लेते हैं, फिर उसकी विशेषता देखेंगे। क्लियर है साथियों? ये देख लीजिए आपकी जो संक्षेपन है उसकी परिभाषा है क्या है, संक्षेप का समान अर्थ है संक्षेप में कहना। मतलब जो यहाँ पर संक्षेपन है ना, ये संक्षेपन का अर्थ क्या, संक्षेप में कहना मतलब कम में कहना, मतलब जो बड़ा हुआ है, बड़ा लिखा आपने संक्षेपन, उसको छोटे तरीके से लिखा, मतलब शॉर्टकट में लिखना। तो संक्षेपन का सामान्य अर्थ है संक्षेप में कहना, किसी विस्तृत अवतरण से अप्रासंगिक तथा अनावश्यक बातों को हटाकर। मतलब जो किसी विस्तृत मतलब किसी बड़े अवतरण से क्या करना है, अप्रासंगिक जो बातें हैं उनको हटा देना है, या आवश्यक जो अनावश्यक जो बातें हैं उनको हटाकर क्या करना चाहिए, एक तिहाई शब्द में उसकी क्या करना चाहिए, उसकी जो संक्षेप करना चाहिए या उसे व्यक्त करना चाहिए, इसे ही संक्षेपण कहते हैं। क्लियर साथियों, क्या कहना चाह रहा है, संक्षेपण का सामान्य अर्थ है संक्षेप में कहना, किसी विस्तृत मतलब बड़े अना अवतरण से अप्रासंगिक तथा अनावश्यक जो बातें हैं उनको हटाकर एक तिहाई मतलब शॉर्टकट तरीके से जो आवश्यक बातें महत्वपूर्ण बातें हैं वो एक तिहाई शब्द में उसकी आवश्यक तथा प्रधान बातों को व्यक्त करना या कर देना ही क्या कहलाता है, संक्षेपण कहलाता है। क्लियर साथियों, ये तो रही आपकी संक्षेपण की परिभाषा, साथ ही साथ इसकी विशेषता देखेंगे तो यहाँ से संक्षेपण का अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब चलते हैं इसकी जो संक्षेपण की विशेषता है उनकी तरफ। ये देख लीजिए, अब मैंने आपको संक्षेपण की परिभाषा बता दी। अब देखेंगे बिना देरी के हम संक्षेपण की विशेषता है। क्लियर साथियों, पहली है पूर्णतः। पूर्णतः हेडिंग है आपकी, इसमें देखेंगे क्या है क्या नहीं है। क्लियर है, यहीं पर ध्यान रखना, यहीं पर याद करा दूंगा। इसको स्वयं में पूर्ण होना चाहिए। मतलब क्या है, जो संक्षेपण है ना उसको स्वयं मतलब अपने आप में वो पूर्ण होना चाहिए। यही लाइन कह रहा है, क्या है, जो पूर्णता है, तो पूर्णता का मतलब ऐसा है कि पूर्ण होना। तो संक्षेपण है या इसको भी कह सकते हैं संक्षेपण स्वयं में पूर्ण होना चाहिए। यह ध्यान में रखना चाहिए कि कोई आवश्यक विचार छूट ना जाए। मतलब आप जब पूर्णतः मतलब वो पूरा होना चाहिए कि संक्षेपण, मैंने फिर कहा था जो संक्षेपण है उसमें आवश्यक जो बात है वो छूट ना जाए, जो अनावश्यक बात है उसको हटा देना है। तो यही तो है पूर्णता। पूर्णता है तो संक्षेपण स्वयं को क्या करता है, जो संक्षेपण स्वयं में क्या होता है, पूर्ण होता है। यह ध्यान में रखना चाहिए कि कोई जो आवश्यक बातें वो छूट तो ना जाए। क्लियर है, अनावश्यक बातों को हटा देना चाहिए और जो आवश्यक बातें वो लिख देना चाहिए। क्लियर साथियों, पहला पॉइंट है पूर्णतः। आपको समझ में आ गया होगा कि स्वयं यहाँ पर संक्षेपण स्वयं में पूर्ण होना चाहिए। यहाँ ध्यान में रखना चाहिए कि कोई विचार या अनावश्यक बातें तो छूट ना गई हो, आवश्यक जो बातें। क्लियर। स्पष्टता, स्पष्टता भी मैंने आपको आराम से समझाऊं क्या स्पष्टता से आप समझ चुके हो। यहाँ पर स्पष्टता मतलब ये कहना चाह रहा होगा, स्पष्टता मतलब साफ एंड क्लीन, मतलब आपको अच्छे से ट्राइंग अच्छे से लिखना होगा कि आपने तो गप्पड़ छप्पड़ लिख दो नहीं, संक्षेपण में आपको सूद ही नहीं पड़े। क्लियर है। अब देखते क्या है, तो किताब की भाषा में देखेंगे, इसमें लिखे गए विचार तथा भाव स्पष्ट होने चाहिए। मतलब फिर मैंने अभी बताया था आपको, पर किताब की भाषा में आपको ऐसा लिखना पड़ेगा, इसमें लिखे गए या संक्षेपण में लिखे गए जो विचार, आप विचार लिखते हैं, आपके भाव लिखते हैं, जो स्पष्ट रूप से उसमें लिखना चाहिए, स्पष्ट रूप से वो दिखना चाहिए, स्पष्ट रूप से उन्हें पढ़ा जा सके। तो इसमें लिखे गए विचार तथा भाव स्पष्ट होने चाहिए। संक्षेपण ऐसा होना चाहिए जिससे मूल भाव संक्षिप्त करते समय स्पष्टता बनी रहे। मतलब आप जब उसको लिखो, जब उसे कोई पढ़े तो उसके जो आपने भाव लिखे वो भाव उस तक पहुंच जाए, उस भाव से लिखना चाहिए और उसी भाव से वो पढ़ेगा तो उस भाव से जिस भावना आपने लिखा या आपके विचार लिखे वो आपके भाव या विचार को समझ जाएगा। क्या है? क्लियर है साथियों? ऐसे लिखे गए, इसमें लिखे गए विचार तथा भाव स्पष्ट होने चाहिए। संक्षेपण ऐसा होना चाहिए जिसमें मूल भाव संक्षिप्त करते समय स्पष्टता बनी रहे। मतलब जब वो पढ़े, जब उसके जो तुमने भाव लिखे वो भाव उसको प्रकट हो जाए। पहला बताया था पूर्णता। पूर्णता में क्या था, इसको स्वयं में पूर्ण होना चाहिए। यह ध्यान में रखना चाहिए कि कोई जो आवश्यक बात है वो या विचार छूट तो ना जाए। क्लियर है। दूसरा है स्पष्टता। इसमें लिखे गए जो विचार भाव है वो अच्छी तरह से स्पष्ट, मतलब साधारण तरीके से अच्छे से लिखा होना चाहिए। संक्षेपण ऐसा होना चाहिए जिसमें मूल भाव संक्षिप्त करते समय स्पष्टता बनी रहे, मतलब वो पढ़े जब उसका भाव केंद्रित हो। क्लियर है। दूसरे बार जो तीसरी यहाँ पर आपकी पढ़ेंगे संक्षिप्तता। संक्षिप्तता क्या है? संक्षेपण का यहाँ एक प्रधान गुण है, मतलब बहुत ही महत्वपूर्ण जो गुण निकल के आएगा वो आपका से आ जाएगा संक्षिप्तता। क्या है? संक्षेपण का यहाँ मूल एक गुण है। सामान्य संक्षेपण मूल का एक तिहाई होता है। मैंने फिर आपको डेफिनेशन में अभी बताया था, जो संक्षेपण की जो बड़ी बातें, जो अनावश्यक बातें उसको हटाकर जो आवश्यक या विचार है उनको लिखना चाहिए। तो यही तो है संक्षेपण का यहाँ एक प्रधान गुण है। सामान्यतः संक्षेपण मूल का एक तिहाई होता है, मतलब एक तिहाई होना चाहिए, मतलब अनावश्यक जो बातें को हटाकर एक तिहाई मतलब शॉर्टकट तरीके से बातें लिखना ही आपका संक्षिप्तता कहलाता है। अगला देखेंगे आपको तीन मैंने बता दिए क्लियर, और साथियों आपको याद भी हो चुके होंगे मेरे हिसाब से। चौथा है शुद्धता। इसके भाव तथा भाषा शुद्ध होनी चाहिए। मैंने आपको स्पष्टता भी वही है और जो शुद्धता वह भी वही है।
शुद्धता में क्या है, इसके मतलब भाव जो आप संक्षेपण लिख रहे हो इसके भाव एवं भाषा क्या होनी चाहिए, शुद्ध होनी चाहिए। मतलब जो आप उसमें भाव लिख रहे हो वो उसे समझ में आना चाहिए। जो भाषा आप लिख रहे हो, मैंने आपको जैसे हिंदी में लिखा तो हिंदी आपको अच्छी समझ में आ रही है, इंग्लिश लिखा आपने तो इंग्लिश उसको समझ में आना चाहिए, नहीं तो आप इंग्लिश में लिख दोगे और उसे इंग्लिश पढ़ना नहीं आता। क्लियर है? शुद्धता का आपको ध्यान रखना है। इसके भाव क्या होना चाहिए, भाव तथा भाषा क्या होनी चाहिए, शुद्ध होनी चाहिए या शुद्ध होनी चाहिए। क्लियर है? दूसरा आप देखोगे लास्ट जो आपका यहाँ पर है भाषा की सरलता, मतलब आपको भाषा सरलता से आपको मालूम पड़ गया हो, भाषा मतलब आपको सरल लिखनी, जैसे मैं अभी हिंदी इंग्लिश आपका बताया, पर किताब की भाषा में भैया आपको आराम से लिखना पड़ेगा। इसकी भाषा सरल होनी चाहिए, इसमें क्लिष्ट भाषा का उपयोग नहीं करना चाहिए। क्लियर साथियों? मतलब जो यहाँ पर है क्लिप क्लिष्ट जो भाषा है उसका उपयोग नहीं करना चाहिए। भाषा की सरलता, तो इसकी भाषा क्या होनी चाहिए, तो सरल होनी चाहिए, जिसमें क्लिष्ट भाषा का उपयोग नहीं करना चाहिए। देख लीजिए ये यहाँ पर संक्षेपण की विशेषता मैंने आपको बताई। क्लियर साथियों? ये एक और आपकी जो यहाँ पर बची हुई है वो एक और देख लीजिएगा, जिसमें आप संक्षेपण की पूरा डिटेल में जान लेंगे। एक और यहाँ पर साथियों प्रवाह एवं क्रमबद्धता, क्या है, प्रवाह एवं क्रमबद्धता में है। संक्षेपण में भाव तथा भाषा का एक प्रभाव होना चाहिए, मतलब आपने जिस तरह से संक्षेपण में भाव लिखे उसी तरह उसमें तालमेल भाषा से होना चाहिए। तो प्रभाव मतलब जिस दिशा में आपके भाव जा रहे हो उसी दिशा में आपकी भाषा क्रम बाय क्रम चलते जाना। मतलब लिखा है तो पूर्ण विराम कहाँ आया है, जो आपके प्रश्न चिन्ह कहाँ पर आएगा, ऐसे आपके जो अल्पविराम है पूर्ण विराम है, इसका आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो प्रभाव और क्रमबद्धता में क्या है, संक्षेपण में भाव तथा भाषा का एक क्या होना चाहिए, प्रवाह होना चाहिए, तथा भावों का तथा विचारों का एक क्रम में होना चाहिए। यही तो एक प्रवाह मतलब एक ही दिशा में बहना, तो यही तो मैंने बताया था, यही आपकी डेफिनेशन में है। यहीं से आप जो ये हेडिंग है इसी में आपका आंसर छुपा, बस आप किताबी भाषा में या पुस्तकों के हिसाब में आराम से लिखना रहता है कि संक्षेपण में भाव तथा भाषा का एक प्रवाह होना चाहिए तथा भावों तथा विचारों का एक क्रम में होना चाहिए। मतलब जो भाव और क्रम है आपके एक ही जो दिशा है या एक ही क्रम में होना चाहिए। क्लियर है साथियों? तो अच्छे से यहाँ पर क्रम प्रवाह एवं क्रम देख लिया आपने। अब देखते हैं इसके जो स्क्रीनशॉट आप यहाँ से ले लीजिए, क्या है संक्षेपण की विशेषता, मैंने इसकी परिभाषा बता दी है, वहाँ से स्क्रीनशॉट लगा दिया था आपको बताकर, ये रही इसकी विशेषताएं। क्लियर साथियों? तो अच्छे से यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अच्छी तरह आपके जो प्रिंटेड Notes आपने बनाए हुए हैं उसमें इन्हें अच्छे से उतार लीजिए, क्योंकि परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है साथियों। तो मिलते हैं इसके अगले वीडियो में, जब तक के लिए आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब के साथ साथ नोटिफिकेशन ऑन करते चलिएगा। मिलते हैं इसके अगले वीडियो में, जब तक के लिए आप अपने जो दोस्त साथी हैं उनके साथ ये वीडियो शेयर कर दीजिएगा, उन्हें भी यहाँ पर जो यहाँ पर संक्षेपण की विशेषता डिटेल में समझानी समझाई है उन्हें भी अच्छे से याद हो जाए आपकी तरह, और वो भी आपकी तरह अच्छे से पढ़ कर अच्छे परसेंट बना ले।